मैं जिस चोर के बारे में बात कर रहा हूं उसे किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं।
तो दोस्तों Dhoom 4 को लेकर आ चुकी है एक न्यू अपडेट।
जी
जी हाँ दोस्तों, ऋतिक रोशन, जॉन अब्राहम और आमिर खान को SHahRukh Khan ने कर दिया है रिप्लेस। जी हाँ, Dhoom 4 के एक्शन मोड में दिखेंगे रोमांस के बादशाह SHahRukh Khan, क्योंकि दोस्तों साल 2023 में SHahRukh Khan ने अपनी अनोखे और अलग अंदाज से लोगों को खूब इम्प्रेस किया है।
जी क्योंकि जी
जी हाँ, रोमांस के बादशाह कहे जाने वाले किंग खान ने इस साल अपनी फिल्मों में एक्शन पर ज्यादा फोकस किया है, जिसका नतीजा यह हुआ कि अब उन्हें 2024 के लिए उन्हें बड़े ऑफर आने लगे हैं।
दो जी
जी हाँ, हम बात कर रहे हैं उनकी अगली film famous franchise Dhoom 4 की।
बता दें दोस्तों
दोस्तों ऐसी खबरें आ रही हैं कि ऋतिक रोशन और जॉन अब्राहम के बाद धूम के चौथे सीक्वल में SHahRukh Khan की एंट्री होने वाली है।
क्योंकि दोस्तों
दोस्तों जनवरी 2023 में रिलीज हुई SHahRukh Khan की फिल्म पठान में वो एक्शन करते हुए नजर आए थे। हालांकि इससे पहले भी उन्होंने अपनी फिल्मों में थोड़े बहुत एक्शन किए हैं, लेकिन पठान एक पावर पैक एक्शन फिल्म थी।
वहीं
अब Dhoom 4 को लेकर बस बना हुआ है कि किंग खान इस फिल्म में एक्शन मोड में नजर आने वाले हैं। हालांकि इस पर अभी किसी तरह की कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की गई है, लेकिन सोशल मीडिया पर जोर शोर से इसका रिएक्शन आ रहा है।
लेकिन और वहीं
अब Dhoom 4 को लेकर भी फैंस की एक्साइटमेंट सातवें आसमान पर है।
जी
हाँ, SHahRukh Khan को अपने फैंस का दिल जीतना बखूबी आता है। वो अपनी हर फिल्मों में ऐसा कुछ करते हैं जिसे लोगों के जहन में बस जाते हैं।
बता दें दोस्तों
दोस्तों साल 2018 में आखिरी फिल्म जीरो के बाद पठान के साथ SHahRukh Khan का कमबैक उनके लिए लकी साबित हो रहा है।
तो वहीं
वहीं फैंस सोशल मीडिया पर उनकी अपकमिंग एक्शन फिल्म को लेकर बातें कर रहे हैं।
जी हाँ
21 दिसंबर को रिलीज हुई डंकी पहले हफ्ते में ही 300 करोड़ के क्लब में पहुंच गई थी।
और
इससे पहले उन्होंने पठान से साल की शुरुआत की थी, जो कि बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर रही।
उसके
बाद फिर SHahRukh Khan ने जवान से भी अपने फैंस को खूब इम्प्रेस किया। अब डंकी से उन्होंने अपनी हैट्रिक कंप्लीट कर ली है। अब देखना दिलचस्प होगा Dhoom 4 में उनको लेकर क्या अपडेट सामने आता है।
कि तो दोस्तों
आप सब Dhoom 4 में SHahRukh Khan को लेकर कितने एक्साइटेड हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।